इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे बिहार से झारखंड के बीच पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन कब से चलेगी, क्योंकि कई कारणों से पिछले एक महीने से रांची पटना वंदे भारत ट्रेन के चलने की तिथि लगातार बदल रही है। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब। इसी बीच एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है कि ट्रेन के नए रूट तैयार हो चुका है और अब इसका परिचालन शीघ्र हो जाएगा। नया रूट तैयार हो जाने से रांची से बरकाकाना तक का घुमावदार सफ़र अब खत्म होगा, क्योंकि तिरसठ किलोमीटर लंबी नई रेलवे लाइन तैयार हो जाने से रांची से बरकाकाना तक की दूरी लगभग 46 किलोमीटर कम हो जाएगी। हालांकि अभी तक रेलवे की ओर से इस ट्रेन के परिचालन का फाइनल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, लेकिन नया रूट तैयार हो जाने के बाद उम्मीद है कि इस रूट पर ट्रेन जल्द दौड़ेगी। झारखंड और बिहार की यह एक पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन होगी जो कि दो शहरों को कनेक्ट करेगी। रांची बरकाकाना रूट तैयार हो जाने से सबसे पहले इस मार्ग पर वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलेगी। इसके साथ ही रांची पहुंचने के लिए वैकल्पिक कनेक्टिविटी भी मिल जाएगा, जिससे दूसरी ट्रेनों को भी चलाया जा सकेगा। मौजूदा रूट पर ट्रेनों का दबाव कम होगा और रेलवे के अनुसार नई ट्रेनों के लिए रांची पटना रूट तैयार है। ऐसे में बरकाकाना रांची नया रूट के साथ ही पतरातू तक पचासी किलोमीटर रेलवे लाइन का दोहरीकरण भी पूरा हो चुका है और इससे थर्मल पावर प्लांट को कोल परिवहन के लिए भी बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगा। उम्मीद करते हैं कि इस रूट पर जल्द ही वंदे भारत ट्रेन के साथ कुछ अन्य ट्रेनों का भी संचालन शुरू होगा। फिलहाल यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें नई ट्रेनों के अपडेट के लिए।